Day 50 मतलब कि 28 मई 2024 का हमारा स्टडी प्लान रहेगा। हमें टोटल सब्जेक्ट्स को आठ घंटे देने जिसमें से English को ढाई घंटे, Maths को दो घंटे, रीजनिंग को एक घंटा और General Awareness को ढाई घंटे देने हैं। और इस हिसाब से शेड्यूल है, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। English रीडिंग में हमें English Madhayam एडिटोरियल PDF पढ़ना और समझना है और इसकी इन्फॉर्मेशन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एक मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे हमें इसको यूज़ करना है। और करंट अफेयर्स में सितंबर 2023 का मंथली करंट अफेयर्स करना है 80 से 100 क्वेश्चंस तक। और इसका आपको PDF मिल जाएगा WhatsApp Group में और WhatsApp Group का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। English वोकेबलरीज में वोकैब हमें बीस करने हैं, जो भी हमारे सोर्सेज हैं, जिस भी हम किसी टीचर वगैरह से कर रहे हैं या बुक वगैरह से कर रहे हैं वहाँ से। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस 540 से 555 तक और इडियम्स 360 से 370 तक, फ्रेजल वर्ब 180 से 185 तक। स्टैटिक जीके में SSC GD 2024 का हमें 390 से 420 क्वेश्चंस तक करने हैं और इसका भी PDF आपको WhatsApp Group में मिल जाएगा। English Grammar में हमें Adjective जो है वो उसकी क्लास सेकंड करनी है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अगर कोई बच्चा किसी भी टीचर वगैरह से कर रहा है तो वहाँ से भी कर सकता है। रीजनिंग में SSC GD 2024 के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं हमें डेली बेसिस पे 50। और जनरल स्टडीज़ वन में हमें History का रिलीजियस मूवमेंट सिख और सूफीज़ का जो था वो क्लियर करना है और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिक्सचर एंड Alligation का हमें क्लास एट करना है Maths में और इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अगर कोई बच्चा किसी भी टीचर या paid batch लेके पढ़ रहा है तो वहाँ से भी कंप्लीट कर सकता है। जनरल स्टडीज़ टू में <clears throat> Indian Geography हमें करना है, उसमें से सॉइल्स ऑफ इंडिया करना है और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप कर सकते हो। और Maths में calculation and revision Maths Trick App है, उससे आपको करना है।